हेलो लर्नर्स, आज के इस वीडियो में हम lcm of 15 and 20 निकालेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले 15 और 20 को प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में लिखेंगे। 15 को हम लिख सकते हैं 3 इंटू फाइव, जहाँ पर 3 और 5 दोनों ही प्राइम फैक्टर्स हैं। नेक्स्ट आते हैं 20। 20 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू टेन। यहाँ पर 2 प्राइम नंबर है बट 10 प्राइम नंबर नहीं है, इसीलिए हम 10 को फर्दर डिवाइड करेंगे ताकि वो प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में लिखा जा सके। तो 2 यहाँ पर वैसे का वैसा आ जाएगा, 2 मल्टीप्लाइड बाई 10 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू फाइव। तो 20 को prime factorization method में अगर लिखें तो 20 को लिख सकते हैं 2 इंटू टू इंटू फाइव। अब यहाँ से निकालेंगे lcm of 15 and 20। हमें देखना है कि कौन से फैक्टर्स दोनों में कॉमन आते हैं। सबसे पहले आते हैं 15 के फैक्टर्स में 3, 20 के फैक्टर में 3 नहीं है, इसीलिए 3 हमारा नीचे वैसे का वैसा आ जाएगा। नेक्स्ट आते हैं 5 में, यहाँ पर एक 5 है और यहाँ पर भी एक 5 है, तो इन दोनों 5 के लिए हमारा एक 5 lcm में आएगा। नेक्स्ट यहाँ पे और कोई फैक्टर्स नहीं है। अब आते हैं 20 में। 20 में है 2 इंटू टू, टू यहाँ पर ही है 2 इंटू टू और 15 में ये फैक्टर्स और नहीं है, तो ये 2 और ये 2 वैसे का वैसा हमारा नीचे आ जाएगा। 5 तो हमारा कंसिडर हो चुका है क्योंकि 5 एक कॉमन फैक्टर था, इसलिए वो हम फिर से नहीं लिखेंगे। तो हमारा lcm of 15 and 20 हुआ 3 इंटू फाइव इंटू टू इंटू टू, यानी कि 60 आंसर। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल Maths Tubelearning को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye.